हैं S B I credit card application को आखिर हम किस तरीके से यूज कर सकते हैं ए टू जेड, तो चलिए जान लेते हैं। मैं हूं प्रेम शंकर और आप देख रहे हैं SUNIL2024 चैनल। तो इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस पर हेल्पफुल वीडियो आपको हमेशा मिलती रहती हैं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। तो चलिए मैं इसे सिंपली ओपन कर लेता हूं। ओपन करने के बाद में हमारे सामने कुछ इसका इंटरफेस इस तरीके से आ जाएगा। इसमें आपको रजिस्टर करना होता है। रजिस्टर अगर आपने नहीं किया है तो इस पर मेरी पहले ही वीडियो बनी हुई है, उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और उस वीडियो को देखकर आप इस पर रजिस्टर कर सकते हैं, जो कि हमने पिछले वीडियोस में जाना था। आज की इस वीडियोस में हम इसके सारे ऑप्शन समझेंगे कि आखिर कौन सा ऑप्शन किस तरीके से काम करता है। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना एम पिन एंटर कर देता हूँ। जैसे ही आप यहाँ पर एम पिन एंटर कर देते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इसका डैशबोर्ड यहाँ पर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको माइनस में देखने को मिल रहा है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ आपको इसमें समझ में आ जाएगा ए टू जेड, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ से शुरुआत करते हैं होम से, ठीक है। जैसे ही हम होम पर सिंपली क्लिक कर देते हैं तो इसका, इसका मतलब है कि हम होम पर ही हैं, ठीक है। और होम पर आपको सारे ऑप्शन कुछ इस तरीके से यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको कार्ड की लिमिट देखने को मिल जाएगी। इसी के साथ में यहाँ पर कितनी आपको यहाँ पर कैश लिमिट दी गई है वो आपको अलग देखने को मिलेगी, उसके बारे में हम आगे जानेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको यानी कि आपने कितने पैसे यूज कर लिए हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो कहने का मतलब है यहाँ पर मैंने पैसे यूज किए थे, पर मैंने यहाँ पर पेमेंट यानी कि जितने मैंने पैसे यहाँ पर यूज किए थे, यानी कि आप देख पा रहे हैं चौदह सौ अठारह रुपये, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर चौदह सौ अठारह रुपये दो पैसे यहाँ पर मैंने लगभग यहाँ पर पेमेंट कर दी है, ठीक है। तो इसलिए से यहाँ पर दो यानी कि दो पैसे यहाँ पर माइनस में दिखा रहा है, ठीक है। जब भी मैं यहाँ पर नेक्स्ट शॉपिंग करूँगा और वो पैसे यहाँ पर जैसे ही मैंने खर्च करूँगा जितने भी वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे और ये दो पैसे मेरे कम हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ का मतलब तो ये आप समझ गए कि आपको माइनस में देखने को मिलते हैं, ठीक है। और यही माइनस में आपको यहाँ पर भी देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर आपको कब देखने को मिलेंगे, जैसे कि पंद्रह, हर महीने की पंद्रह तारीख को यहाँ पर ये अपडेट होता है, ठीक है, बिल, तभी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे पंद्रह तारीख के बाद, ठीक है। यहाँ पर आपको वो अमाउंट देखने को मिलती है जो कि आपको पे करनी होती है, या फिर आपने पंद्रह तारीख के बाद देख रहे हैं तो आपको यहाँ पर जो अमाउंट आपकी यहाँ होगी वही अमाउंट आपकी यहाँ होगी, ठीक है। यहाँ पर आपको वो अमाउंट देखने को मिलती है अगर आप पैसे पे करना चाहते हैं और कौन सी डेट तक आपको यहाँ पर पैसे पे करना है, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि आपको दो जून तक आपको पैसे जमा करना है दो हज़ार चौबीस तक, ठीक है। और आप कम में कम इतने पैसे यहाँ पर जमा कर सकते हैं, वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपने पेमेंट किया है, यानी कि लास्ट पेमेंट कितनी की की है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। इसी के साथ में यहाँ पर आप ई एम आई पर भी पेमेंट कर, यानी कि पेमेंट कर सकते हैं किस्तों में, ठीक है। इसी के साथ में आप यहाँ पर टोटल पेमेंट करना चाहें तो टोटल भी कर सकते हैं। इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर प्रोसीड पे सिंपली क्लिक करना है। सिंपली क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको पर्सनल डिटेल्स भी देखने को मिल जाती है, जैसे कि ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, ठीक है। वो मैंने ऊपर की तरफ स्क्रॉल करके यहाँ पर छुपा दिया है। यहाँ पर आप जितनी अमाउंट आप पे करना चाहेंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी कि आपकी टोटल अमाउंट इतनी है। तो यहाँ पर ये निश्चित नहीं रहती है, जैसे कि मैंने यहाँ पर पेमेंट पहले ही कर दिया पर यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक है। तो मैंने आपसे कहा कि पंद्रह तारीख के बाद ये अपडेट होती है, ठीक है। तो अगर आप इस पेमेंट को यहाँ पर पेमेंट कर भी देते हैं तो वहाँ पर और ज़्यादा माइनस में दिखाने लगेगा, ठीक है, क्योंकि जो पैसा है वो बैंक की पास आपका पैसा यहाँ पर पहुँच रहा है, यानी कि अधिक पहुँच गया है, ठीक है। तो वो पैसा वहाँ पर दिखता है माइनस में, ठीक है, ताकि अगर आप अगले कोई शॉपिंग करें तो वो माइनस से हट जाएगा और उसके बाद में आपका वहाँ पर बढ़ाए में दिखने लगेगा, ठीक है, यानी कि बढ़कर। तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर पेमेंट मेथड देखने को मिल जाते हैं, किस मेथड के जरिए आप यहाँ पर पेमेंट करना चाहते हैं। उसके बाद में चलिए हम यहाँ से सिंपली बैक कर देते हैं। बैक करने के बाद में अब आपको यहाँ पर व्यू अकाउंट डिटेल्स, इस पर आप सिंपली क्लिक कर कर और आप यहाँ पर व्यू अकाउंट डिटेल्स देख सकते हैं। जैसे कि आपको मैंने बताया था कि जो आपकी कार्ड की लिमिट है वो कितनी होगी वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसी के साथ में कैश लिमिट, यानी कि अगर आप एटीएम से कैश निकालना चाहें तो आप छः हज़ार रुपये निकाल सकते हैं, जो कि मेरे कार्ड की लिमिट है इतनी, ठीक है। और आपके कार्ड की लिमिट आपके ऊपर निर्भर करती है कि आखिर आपका अकाउंट कितना एक्टिव रहता है या फिर आप कितना यूज करते हैं, ठीक है। तो उसी हिसाब से आपको लिमिट दी जाती है, ठीक है। तो इन्होंने मुझे यहाँ पर लगभग छियालीस हज़ार रुपये की लिमिट दी है कि मैं यहाँ पर छियालीस हज़ार रुपये तक की शॉपिंग कर सकता हूँ, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर मिल जाता है कार्ड स्टेटमेंट, यानी कि अगर आप स्टेटमेंट निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं। इसी के साथ में आप यहाँ पर ट्रांजैक्शन, ट्रांजैक्शन हिस्ट्री चेक कर सकते हैं, या कि पेमेंट हिस्ट्री चेक कर सकते हैं और ऑटो डेबिट, ठीक है, आपको यहाँ पर मिला है ऑटो डेबिट। इसी के साथ में ऐड ऑन कार्ड डिटेल्स, ठीक है। अगर आप अपने पेरेंट्स के लिए कार्ड देना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कार्ड दे सकते हैं, वो कार्ड यहाँ पर ऐड हो जाएगा। इसी के साथ में जो आपके कार्ड की लिमिट है वो यहाँ पर घट जाएगी, ठीक है जी। जैसे कि अगर आपके कार्ड को लिमिट यहाँ पर मिली है चालीस हज़ार, तो अगर आप अपने मम्मी पापा के लिए दस दस हज़ार की लिमिट के कार्ड दो देना चाहते हैं तो आपके कार्ड की लिमिट रह जाएगी बीस हज़ार, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर कार्ड को जोड़ सकते हैं। इसी के साथ में आप यहाँ पर रिक्वेस्ट डुप्लीकेट, जो कि आप इसका स्टेटमेंट भी निकाल सकते हैं। इसी के साथ में आपको यहाँ पर मिल जाता है एनालाइज, तो आप इस पर सिंपली क्लिक कर कर आप यहाँ पर ट्रांजैक्शन देख सकते हैं। इसी के साथ में आप चैट भी कर सकते हैं। इसी के साथ में आप यहाँ पर केवाईसी भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ से सिंपली बैक कर देता हूँ। बैक करने के बाद में यहाँ पर आपको ट्रांजैक्शन देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, कि आखिर आपने कितने कितने यहाँ पर पेमेंट पे करी है, चूँकि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। और आपने क्या क्या यहाँ पर ख़रीदा है तो उसके भी आपको यहाँ पर ट्रांजैक्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको रिवार्ड्स पॉइंट देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ में रिवार्ड्स पॉइंट अर्न भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, ठीक है।
इसी के साथ में ई स्टोर, इस पर आप सिंपली क्लिक करके ई स्टोर यहाँ पर ओपन कर सकते हैं। इसी के साथ में यहाँ पर इंश्योरेंस कर सकते हैं, न्यू ऑफर्स देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ऐड ऑन कार्ड जो कि मैंने आपको बता दिया है पहले ही। उसी के साथ में आप यहाँ पर मैनेज कार्ड पे सिंपली क्लिक कर कर कार्ड को आप खुद से मैनेज कर सकते हैं कि आखिर आपको किस किस तरीके से आपको अपना कार्ड यूज करना है, ठीक है। यहाँ पर मिल जाता है मैनेज कार्ड ट्रांजैक्शन, तो आपको ट्रांजैक्शन से रिलेटेड यहाँ पर सारे कार्ड से रिलेटेड जो कि परमिशंस हैं वो आपको मिल जाएंगी, तो वो आप यहाँ पर ऑन ऑफ कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर मिल रहा है ऑनलाइन ट्रांजैक्शन, ठीक है। अगर आपको अब ये कार्ड आप अपने हिसाब से यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको लग रहा है डोमेस्टिक कार्ड है तो आप इसे इंडिया के ही अंदर यूज करना चाहते हैं, फिर इंटरनेशनल, ठीक है। अगर इंटरनेशनल यूज करना चाहते हैं तो आप इस वाले ऑप्शन के लिए ऑन कर देंगे। मैं इसे नहीं चाहता हूं क्योंकि मैं जब कहीं पर बाहर जाऊंगा तब मैं इसे ऑन करूंगा, या फिर मुझे कोई ऑनलाइन पेमेंट करना होगा, ठीक है, तब मैं इस ऑप्शन का यूज करूंगा, ठीक है, तभी मैं इसे ऑन करूंगा। इसी प्रकार आपको पी ओ एस ट्रांजैक्शन की मशीन से रिलेटेड आपको यहाँ पर मिल जाता है। अगर आप इंटरनेशनल पेमेंट करना चाहते हैं तो आप पेमेंट कर सकते हैं, डोमेस्टिक यानी कि इंडिया के अंदर करना चाहते हैं तो आप इसे इनेबल कर सकते हैं, ठीक है। तो यही इसके अंदर ऑप्शन दिए गए हैं। इसी के साथ में वाईफाई का भी ऑप्शन दिया गया है। ये ऑप्शन को आप ऑफ ही रखें। कई बार ऐसा होता है जो CREDIT CARD होता है हमारी जेब में होता है और हमारे जो कि सेट में कोई भी मशीन लगा देता है और इसी के साथ में जो पेमेंट है वो कट जाती है, ठीक है। तो इन ऑप्शन को आप ऑफ ही रखें या फिर आप इसे ऑन रखना चाहते हैं तो आप इतने कार्ड को सुरक्षित तरीके से रखें, ठीक है, कि आपके आसपास जल्दी कोई ना टच करे मशीन के लिए, ठीक है। इसी के साथ में आप यहाँ पर ट्रांजैक्शन देख सकते हैं। इंटरनेशनल अगर आप एटीएम से पैसे निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं, तो आप इसे भी ऑन कर सकते हैं, ठीक।
सिंपली बैक कर देते हैं। यहाँ पर मिल जाता है मैनेज, जो कि ट्रांजैक्शन आप यहाँ पर भी, उसके बाद में आपको दूसरा ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से अपना पिन ओटीपी को यहाँ पर परमिशन ऑफ कर सकते हैं। इसी के साथ में आप यहाँ पर लिमिट भी सेट कर सकते हैं, यानी कि आपको डेली की पर डे की कितनी लिमिट चाहिए वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप कम करना चाहें तो कम कर सकते हैं, अधिक करना चाहें तो आप अधिक कर सकते हैं। इसी के साथ में आप यहाँ पर सिंगल ट्रांजेक्शन पर रखना चाहते हैं जो कि स्पीड लिमिट, तो वो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं, ठीक है। और कितनी रखना चाहते हैं एक ट्रांजैक्शन पर वो भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपको बेसिक से ऑप्शंस मिल जाते हैं, इन्हें आपको समझना ज़रूरी होता है, वरना आप कई बार नुकसान उठा सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से सिंपली इसे बैक कर देते हैं। बैक करने के बाद में आपको यहाँ पर मिल जाता है मैनेज ओवर लिमिट ट्रांजैक्शन, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपको इस ऑप्शन को ऑन करना है। कई बार ऐसा होता है हम हमारे जो कार्ड की लिमिट है वो चालीस हज़ार है और हमें पैसे यहाँ पर पचास हज़ार ट्रांजैक्शन करने हैं, ठीक है। तब आपको इस परमिशंस को ऑन करना है और इस तरीके से आपको इस पर टिक करना है और आपको कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देना है। तो इससे यह है कि आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा और ये आपसे परमिशंस मांगेगा, तो आप इसे ऑन कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तब। मैं इसे ऑन नहीं करूंगा क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि मुझे इस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर सिंपली बैक कर देंगे। बैक करने के बाद में आपको यहाँ पर मिल जाता है मैनेज यूपीआई ट्रांजैक्शन। अगर आपके SBI की तरफ से यहाँ पर आपके पास कार्ड है यूपीआई, ठीक है, ट्रांजैक्शन वाला, तो वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, जैसे कि गूगल पे है, फ़ोन पे है, ठीक है, तो वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पर कार्ड नहीं है तो मैं इसे इसी के साथ में आपको मैनेज यूपीआई ट्रांजैक्शन, अगर आपके पास कार्ड है तो आप यहाँ पर इसे एक्टिव कर सकते हैं, नहीं है तो आपको सिंपली यहाँ से बैक कर देना है, ठीक है। बैक करने के बाद में आपको यहाँ पर मिल जाता है E M I and more, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बैलेंस ट्रांसफर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आपने बैलेंस ट्रांसफर किया होगा वो आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो आप अपना बैलेंस ट्रांसफर यहाँ पर देख सकते हैं, नहीं किया है तो आपको यहाँ पर नहीं शो होगा। तो चलिए हम यहाँ से सिंपली ओके कर देते हैं। उसके बाद में आ जाता है तीसरा ऑप्शन पे नाउ पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में हम यहाँ से पेमेंट पे कर सकते हैं, जैसे कि SBI card पे, ठीक है, तो हम SBI card पे का भी आप यहाँ से बैलेंस पे कर सकते हैं। इसी के साथ में आपको यहाँ पर क्यूआर कोड स्कैन करके आप किसी को यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। इसी के साथ में आप यहाँ पर पे इन ईएमआई, तो वो भी आप यहाँ पर भर सकते हैं कैलेंडर में डेट को सिलेक्ट करके। इसी के साथ में आपको यहाँ पर मिल जाता है बिल पे एंड रिचार्ज, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि आप यहाँ पर रिचार्ज वगैरह या फिर बिल पे कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, ठीक है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर सर्विसेज का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो इसमें आपको कार्ड, जो आप यहाँ पर कार्ड मैनेज का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इसमें आप अपने कार्ड से रिलेटेड भी मैनेज कर सकते हैं। इसमें आपको मैंने कुछ ऑप्शन पीछे बता दिए हैं, वो ऑप्शन है, कुछ इसके अंदर नया ऑप्शन है, ठीक है, जैसे कि चेंज कार्ड पिन, अगर आप कार्ड का पिन चेंज करना चाहते हैं वो कार्ड का पिन आप यहीं से ही सिंपली चेंज कर सकते हैं, जो कि आप इस पर सिंपली क्लिक करके, ठीक है। तो मैं अभी इसे चेंज करना नहीं चाहता हूं क्योंकि मेरा पहले ही बना हुआ है। अगर आपको लगता है कभी भी चेंज करना है तो इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, ठीक है, और आप अपना यहाँ पर चेंज पिन कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ से सिंपली बैक कर देता हूँ। उसके बाद में मैनेज कार्ड यूज, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो मैंने ये ऑप्शन आपको पहले ही बता दिए हैं, मुझे नहीं लगता है इन ऑप्शन को मुझे बताने की ज़रूरत है, ठीक है। इसी के साथ में इसमें मिल जाता है कार्ड ब्लॉक का ऑप्शन, ठीक है। अगर आप कार्ड को ब्लॉक करना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छी तरीके से आप यहाँ से डायरेक्ट ही ब्लॉक कर सकते हैं। तो यही इसके अंदर ऑप्शन दिए गए हैं, जो कि मैंने आपको सारे ऑप्शन पहले ही बता दिए हैं। तो यहाँ पर मोर का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो आपको रिवार्ड वेरिफिकेशन और आपको ई स्टोर इंश्योरेंस, और आप यहाँ पर व्हाट्सएप पर सिंपली क्लिक करेंगे तो आप इसमें व्हाट्सएप में कनेक्ट हो जाएंगे और आपको ये डायरेक्ट रीडायरेक्ट कर देगा व्हाट्सएप पर, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने कार्ड को यहाँ से भी मैनेज कर सकते हैं, पर यहाँ पर आपको थोड़ा सा टफ है तो आप वहीं से ही कार्ड के लिए मैनेज कर सकते हैं। अगर आप इसमें मैनेज करना जानना चाहते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, इस पर भी मैं आपको एक वीडियो बना दूंगा जो कि कंप्लीट वीडियो, ठीक है। तब आप अपने कार्ड को व्हाट्सएप से ही मैनेज कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियोस को लाइक कर देना, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और आपके मन में फिर भी किसी प्रकार का कोई भी सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।